पूर्वी ब्यूटी एंड फैशन में आपका स्वागत है मैं हो उत्पल चौधरी आज हम बात करेंगे डेड़ स्कीन सेल्स निकालने के लिए यह हैं इसकीन एक्सफॉलियेट करने का सही तरीका मैं आपको बता रहा हूँ सही इस टेप किस तरे आपको उठान के तो आई शुरू करते हैं आज का वीडियो लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले बोला चाहूंगा आपने अभी तक चैनल सब्क्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्क्राइब कर द scripture बेल आईकों की घंड़ी ृच के लिए注 मातने लित्त एकसपोलेशन को अंदुरुणी तार पर साफ करने के लिए इसकीन को चमकदार बनाता है। एकसपोलेशन करने से डेड़ सेल्स आसानी से निकल जाते हैं और तुचा लेकिन बहुत से लोगों को करने का सही तरीका नहीं पता होता है ज cupboard कंसे सूजन हैं जैसे एकने स्फॉजन और लालोमा की समझ्या हो जाती है बशे तो इसकीन को खरक्ष छोंच मैं magnet करने कीलिए बाजार में कई नहीं देते हैं ऐसे में इसकीन को एक्सफोलियेट करने के लिए घर पर इस खास तरीके से किया जा सकता है इस तरीके से एक्सफोलियेट करने से तोचा चमगदार बनेगी और इसकीन हिल्दी होगी तो आए जानते हैं इसकीन को एक्सफोलेट करने का सही तरीका, इसकिन को एक्सफोलेट करने का तरीका उसके लिए आपको समगरी चाहिए, एक चमज बेशन, एक चमज दही, आदा चमज सहर, कि इसको लगाने का तरीका भी आपको बता रहा हूं इसकिन को explot. करने के लिए मिस्षूंद को बनाने के लिए सभी चीज़ों को मिलाकर पेश्ट त्यार करें अब इस पेश्ट को लगाने से पहले चहरे पर पानी से वास करें उसके बाद इस पेश्ट को चेहरे पर ब्रुस या उंगलियों की मदद से इसे चेहरे पर पंदर मिनट के लिए लगा के रखें हटाने से पहले इस मिश्टरन को हलके हाथ से चेहरे पर रब करें उसके बाद चेहरे को गुंगने पानी से धूले यह मिश्टरन इस्किन को क्लीन करने के साथ इसकिन को चमकदार बनाता है सह मिश्टरन इसकिन को मुलायम भी बनाता है और डेड़ स्किन सेल्स को आसानी से साब भी करता है इसकिन को एक्स्पोलेट करने से कब बचे धूप से जुलसी तुचा या आपकी तुचा पहले से धूप में जूलसी हुई है, या किसी अन-स्किन समन्दी परिष्णई का सामना कर रही है, तो जब तक पूरी तरह से ठीक ना हो चुझाए, तब तक एक्सपुलियेटर करने से बचना चाहिए。 इस तरह इसकिन पर exfoliate करने से तोचा में जलन की समस्या हो सकती है खुले घाओ या कट यद आपकी तोचा पर खुले घाओ कट है तो exfoliate करने से पहले बचना चाहिए क्योंकि exfoliate करने में इन्में बैक्टरिया आसानी से घुष सकता है और infection हो सकता है ऐसे में अगर तोचा पर कोई कट है तो कुछ दिनों के लिए एकस्फॉलेशन करने से बचस सकते और चेरे पर लालमा की समस्या भी हो सकती है की एग्सक्र ouiet करने के बाद इसकी समस्याओं से बचने के लिए टिप्स मैं आपको दे रहा हूं कि धिमी सुरूबात करें भोग तोंचा को rereट करने के दौरान हात को तोचा पर बहुत तेजी से गुमाते हैं इसकारण exfoliating से जलन और चेरे पर दरारों की समझ्या हो सकती है ऐसे में exfoliate करने के बाद हाथ को हलके तरीक सर्कुलर मोशन में गुमाएं exfoliation करने से आपकी तोचा UV करोन के प्रति सम्मेदिन सिल हो सकती है ऐसे में चेरे को exfoliate करने के बाद SPF वाला sun screen इस्तिमाल करें मॉसराइस करें तोचा को exfoliate करने के बाद हाइडेंट रखने के लिए तोचा के आनुसार मॉसराइस लगाएं ऐसा करने से skin dry होने से बचेगी और हाइडेंट भी रहेगी सन इस्किन का प्रियोप करें इस्किन को exfoliate करने के बाद इस तरीक को फालू करना चाहिए ताकि exfoliate करने से पहले पेश्ट टेस्ट अवस्य करें तो यह था हमारा आज का वीडियो आपको कशा लगा हमें जूरू बताएं धन्यवाद झाल